दोस्तों, वास्तु के अनुसार घर में तिजोरी या अलमारी रखने से जीवन में धन दौलत की कमी नहीं रहती है। सदैव माँ लक्ष्मी आप पर मेहरबान रहती हैं। आमतौर पर सभी के घर में तिजोरी, अलमारी या फिर कैश बॉक्स होता है, जिसमें वह पैसे, आभूषण या कोई भी मूल्यवान वस्तुएँ या कागजात आदि रखते हैं। हर व्यक्ति चाहता है कि वह अपने धन और आभूषणों को किसी सुरक्षित स्थान पर रखे। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में तिजोरी को गलत दिशा में रखने के कारण इसका असर घर की आमदनी पर पड़ने लगता है तथा घर में बरकत नहीं हो पाती है और व्यर्थ में पैसों का खर्चा होने लगता है। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं कि तिजोरी रखने की सही दिशा क्या है और ऐसी कौन सी दिशा है जिसमें आपको भूल कर भी तिजोरी नहीं रखनी चाहिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, वास्तु के अनुसार घर या ऑफिस में अलमारी या तिजोरी किस दिशा में रखनी चाहिए जिससे कि हमारे घर में कभी भी धन की कमी ना हो, हमेशा घर में बरकत बनी रहे। जिस भी तिजोरी या अलमारी में कैश व ज्वेलरी रखते हैं उसे हमेशा कमरे के दक्षिण की दीवार से लगाकर रखना चाहिए, जिससे कि अलमारी व तिजोरी का मुंह उत्तर की दिशा की ओर खुले। दोस्तों, उत्तर दिशा के स्वामी धन के देवता कुबेर जी हैं, इसलिए अलमारी व तिजोरी का दरवाज़ा उत्तर दिशा की ओर खुलना चाहिए। इससे घर में धन की बढ़ोतरी होती रहती है। इसके अलावा पूर्व की दिशा में भी घर में तिजोरी रखना शुभ माना जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पूर्व दिशा को उन्नति, ऊर्जा की दिशा कहा जाता है। इस दिशा के स्वामी इंद्रदेव हैं, जो देवताओं के राजा हैं, इसलिए तिजोरी व अलमारी को पश्चिम की दीवार से लगा कर रखें ताकि तिजोरी का मुख पूर्व दिशा की तरफ खुले, जिससे कि देवराज इंद्र की कृपा आप पर बनी रहे और घर में धन की बरकत हमेशा होती रहे। चलिए अब जानते हैं कि ऐसी कौन सी दिशा है जिस दिशा में आपको गलती से भी तिजोरी व अलमारी को नहीं रखना चाहिए। दोस्तों, जब तिजोरी का मुंह दक्षिण दिशा की ओर खुलता हो तो जल्द से जल्द तिजोरी की दिशा बदल दें, क्योंकि दक्षिण दिशा के स्वामी यम होते हैं। इस दिशा में तिजोरी का मुंह खुलने से रोग में धन का व्यय बढ़ जाता है। पहले धन खर्च होगा, फिर जो ज्वेलरी है उसे बेचने या गिरवी करने की भी नौबत आ सकती है।
इसलिए भूल कर भी इस दिशा में तिजोरी या अलमारी कदापि न रखें, अन्यथा धन की हानि होती रहेगी। और दोस्तों, जब भी आप पश्चिम की दिशा की ओर खुलने वाली तिजोरी का इस्तेमाल करते हैं, तब भी धन पाने के लिए आपको कठिन परिश्रम का सामना करना पड़ता है, तभी आपकी सेविंग भी नहीं हो पाती है। इस दिशा के स्वामी वरुण देव होते हैं, इसलिए पश्चिम की ओर खुलने वाली तिजोरी पे उनकी दृष्टि पड़ती रहती है, जिससे कि धन को जोड़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और आर्थिक तंगी हमेशा बनी रहती है। इसलिए आप इस दिशा में भी कभी तिजोरी ना रखें। इसके अलावा आपको तिजोरी से संबंधित कुछ बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। वास्तु के अनुसार जहाँ पर तिजोरी व अलमारी रखनी हो, उस कमरे का रंग हल्का करना अच्छा होता है। अपनी तिजोरी के पल्ले पर बैठी हुई लक्ष्मी जी की तस्वीर लगानी चाहिए, जिसमें दो हाथी सूंड उठाए हुए धन वर्षा कर रहे हों। ऐसा करना अति उत्तम होगा। इससे घर में धन की कमी नहीं होती है। आपको बता दें कि तिजोरी सीढ़ियों के नीचे या टॉयलेट के सामने कदापि नहीं रखनी चाहिए। ऐसा करना बहुत बड़ा वास्तु दोष माना गया है। और तिजोरी वाले कमरे में मकड़ी या जाले भी नहीं होने चाहिए। और तिजोरी व अलमारी पर भी धूल न लगने दें, उसकी साफ सफाई करते रहें, वरना इससे नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। इससे परिवार की खुशियों में भी बाधा उत्पन्न हो सकती है। दोस्तों, पूजा करते समय तिजोरी को हमेशा खुला रखें। जब भी आप पूजा करें तो कोशिश करें कि घर की तिजोरी खोल कर ही पूजा करें। इससे घर में लक्ष्मी का आगमन होगा और धन की कभी भी कमी नहीं होगी। तो दोस्तों, ये थी तिजोरी से संबंधित कुछ ज़रूरी बातें जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।